हेलो स्टूडेंट्स, मैं विशाल गुप्ता आपका टीचर। आज मैं आपको class12 सब्जेक्ट अकाउंटेंसी के chapter financial statements of NPO from the book of dkgoel का क्वेश्चन नंबर 9 एंड 10 कराने जा रहा हूँ। स्टूडेंट्स, ये है मेरे पास बुक और मैं ये नाइन्थ क्वेश्चन आपके सामने पढ़ने जा रहा हूँ। अभी नाइन्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है कि show how will you deal with the following items while preparing the final accounts of the NPO for the year ended 31 March 2020। Building fund was as on 1/4/2019 8 lakh, donation received for the building during the year 12 lakh, capital fund as at 1/4/2019 10 lakh, ठीक है, और लाइफ मेंबरशिप फीस कितनी की है आपने, रिसीव्ड कितनी हुई है 50,000 की, और expenditure on construction of building during the year 7 lakh. The construction work is in progress and yet has not been completed. तो वो कह रहा है कि बताइए कि उसको आप कैसे प्रेजेंट करोगे बैलेंस शीट में, फाइनल accounts में। तो मैं आपको बताता हूँ, फाइनल अकाउंट में यहाँ बैलेंस शीट में ही बनेगा, ठीक है जी। तो अभी मैं इसका फॉर्मेट आपको बना के देता हूँ। ये रहा नाइन्थ क्वेश्चन का, हम पहले बैलेंस शीट का फॉर्मेट बनाते हैं। आपको याद है ना कि ऐसे क्वेश्चंस में आपको बैलेंस शीट पूरी नहीं बनानी होती, सिर्फ शो करना होता है बैलेंस शीट में, ठीक है जी। तो ये शुरू कर रहा हूँ मैं क्वेश्चन का बैलेंस शीट बनाना। ओके, ये रहा। ओके, तो ये वाली साइड हमारी कौन सी आ जाएगी, यहाँ लिख लो बैलेंस शीट, ठीक है। ये लायबिलिटीज़, ये रुपीज़, ये एसेट्स और ये रुपीज़। तो सबसे पहले देखिए हमारे पास क्या गिवन है, ठीक है। ये बैलेंस शीट बनानी है 31/3/20 वाली, ठीक है जी, एज ऑन। तो बिल्डिंग फंड गिवन है हमें, ठीक है, कितना फंड है, बिल्डिंग फंड कितने का गिवन है हमें, 8 लाख का। ओपनिंग बैलेंस कितना है, 8 लाख का। उसके बाद क्या है, डोनेशन रिसीव्ड, तो वो ऐड कर लो। ऐड हम क्या करेंगे, डोनेशन को ऐड कर लेंगे। कितनी है डोनेशन, 12 लाख की, और 12 और 8 कितने हो गए, 20 लाख। कितने आ गए बेटे, 20 लाख। और उसके बाद एक्सपेंडिचर ऑन कंस्ट्रक्शन, तो लेस इसको कर दो, एक्सपेंडिचर ऑन कंस्ट्रक्शन कितना आ गया, 7 लाख का। तो ये कितना रह गया अब नीचे, यहाँ पे फाइनल फिगर कितने की रहेगी, 13 लाख की, ठीक है जी, 13 लाख की ये फिगर ये रह गई। ओके, अब ये जो एक्सपेंडिचर ऑन कंस्ट्रक्शन हुआ है, इसका एक इंटरेस्टिंग केस मैं आपको बताता हूँ कि ये आधी बिल्डिंग बनी है, डब्ल्यू आई पी में बताया जाएगा इसको, बिल्डिंग अभी पूरी नहीं हुई, तो इसको तो हम डब्ल्यू आई पी भी बोल सकते हैं बिल्डिंग का, ठीक है। तो बिल्डिंग उतने रुपए की हम यहाँ पे डब्ल्यू आई पी में दिखा देंगे, मतलब work in progress, work in प्रोग्रेस। तो ये कितने का आ गया? सात लाख का। ये कितने का आ गया? सात लाख का। उसके बाद आपको क्या करना है? कैपिटल फंड दिखाना है। कैपिटल फंड हमारे पास कितना है? हाँ जी, कैपिटल फंड कितना है हमारे पास? दस लाख का। और उसमें हमने क्या करना है, ऐड क्या कर देना है आपने, ये जो एक्सपेंडिचर हुआ है इसको भी तो कैपिटलाइज करोगे ना, एक्सपेंडिचर ऑन कंस्ट्रक्शन, कंस्ट्रक्शन, ठीक है, इसको ऐड कर दो सात लाख का। और क्या ऐड करना है आपको, नीचे देखिए लाइफ मेंबरशिप फीस है वो भी कैपिटलाइज होगी। लाइफ मेंबरशिप फीस कितने की है? पचास हज़ार की। तो ये कितने का आ गया? साढ़े सत्रह लाख का। कितने का आ गया? साढ़े सत्रह लाख का ये आ गया। ओके जी, बस ये इस तरीके से शो करना था। अब हम करेंगे इसका टेंथ क्वेश्चन। चलिए मैं इसका टेंथ क्वेश्चन आपको करवाता हूँ। ये रहा इसका टेंथ क्वेश्चन, स्टार्ट कर रहा हूँ मैं। अब मैं टेंथ क्वेश्चन पढ़ूंगा आपके लिए। As per the receipt and payment account, as per the receipt and payment account for the year ended इकतीस मार्च दो हज़ार सत्रह, the subscription received was छः लाख। सब्सक्रिप्शन कितने की रिसीव हुई है? छः लाख की। Additional information given is as follows. Subscription outstanding on एक चार दो हज़ार सोलह को है साठ हज़ार की। सब्सक्रिप्शन आउटस्टैंडिंग ऑन इकतीस तीन सत्रह को चालीस हज़ार की। Subscription received in advance as on बत्तीस हज़ार की। Subscription received in advance as on इकतीस तीन सत्रह अठतीस हज़ार की। Ascertain the amount of income and expenditure for the year ended सोलह सत्रह and show how relevant items of subscription will appear in the opening and closing balance sheets. तो चलिए सबसे पहले यहाँ कंफ्यूजन किस चीज़ की होती है कि ओपनिंग साल कौन सा और क्लोजिंग साल कौन सा। तो यदि मैं बात करूं, हमारे पास सबसे ऊपर क्या गिवन है, इकतीस तीन दो हज़ार सत्रह। तो नेचुरली हम जो accounts बनाते हैं वो क्लोजिंग के बनाते हैं। ये हमारा क्लोजिंग डेट है, ये क्या है, क्लोजिंग डेट। तो फिर ओपनिंग डेट क्या हुआ, एक चार दो हज़ार सोलह, एक चार दो हज़ार सोलह। जब भी आप क्वेश्चन करने लगो तो पहले इस तरीके से आप देख लिया करो। तो उसके बाद क्या है, अब हमें बनाना है सब्सक्रि-, income and expenditure account, receipt and payment account है ना, वो कह रहा है कि कितना शो होगा सब्सक्रिप्शन इनकम एंड एक्सपेंडिचर में। तो हम बनाएंगे यहाँ पे इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट का फॉर्मेट। पूरा अकाउंट नहीं बनाना, हमें सिर्फ उसको शो करना है ना, तो फॉर्मेट में हम उसको सिर्फ शो करेंगे कैसे दिखाना आइटम को। तो ये रहा, इसी की साइड को ही बनाएंगे, एक ही साइड, ठीक है जी। तो ये देखिए हमारे लिए यहाँ पे, अगर यहाँ मैं बात करूँ, ये छो-, छोड़ भी दें, अगर यदि इसको अलग रहने दें तो ये आ जाएगा इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट, ठीक है जी। ये क्रेडिट है, ये डेबिट है, ये पर्टिकुलर्स है, ये रुपीज़ है, जिसको हम यहाँ एक्सपेंडिचर भी बोल सकते हैं, ठीक है जी, और यहाँ पे इनकम रुपीज, सब्सक्रिप्शन इनकम होती है, तो बाय सब्सक्रिप्शन कितने का आ जाएगा बोलिए, छः लाख का ना सब्सक्रिप्शन, सब्सक्रिप्शन कितना है छः लाख का। और आप यहाँ पे अब ये डेट तो हमें क्लोजिंग को पता है, पर यहाँ हम क्या करेंगे, add outstanding current year less outstanding previous year, okay जी, और लेस कर लो received in advance current year, और ऐड क्या कर लो received in advance previous year, okay, ये आसार आ जाएगा। और इकतीस तीन मार्च की आउटस्टैंडिंग कितनी है, चालीस हजार की, ठीक है। तो करंट ईयर की आउटस्टैंडिंग कितनी है हमारे पास, चालीस हजार की, वो मैं चालीस हजार का करंट ईयर का आउटस्टैंडिंग ऐड कर लूंगा। उसके बाद क्या, subscription received in advance previous year की कितनी है, प्रीवियस ईयर की ऐड करनी है ना, प्लस बत्तीस हजार रिसीव्ड इन एडवांस, ये बत्तीस हजार हमने ऐड कर ली। और उसके बाद सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड इन एडवांस इकतीस तीन करंट ईयर की है, और ये थर्टी एट थाउजेंड हमने लेस कर देना है, ठीक है जी। और क्या रह गया एक आइटम, साठ हजार वाला कौन सा आउटस्टैंडिंग करंट ईयर का आउटस्टैंडिंग है ना, नहीं ये प्रीवियस ईयर का आउटस्टैंडिंग है, वो यहाँ माइनस कर देंगे साठ हजार, ठीक है जी। तो करंट ईयर की अगर मैं बात करूं आउटस्टैंडिंग वो कितना था, इकतीस तीन सत्रह का, इकतीस तीन सत्रह का करंट ईयर का आउटस्टैंडिंग तो ये हो गया, ओके जी। उसके बाद हमने क्या किया, add received in advance previous year का, प्रीवियस ईयर का मतलब ओपनिंग बैलेंस कितना है एक चार दो हज़ार सोलह का, तो ये भी एक चार दो हज़ार सोलह का है और ये इकतीस तीन दो हज़ार सत्रह का है, ओके जी। ये हमने करना था बस। तो अब इसको हम क्या करेंगे, इसका टोटल करके देख लीजिए कितना बनता है। तो ये आ गया छः लाख में, छः लाख में चालीस हज़ार जोड़ दो, प्लस बत्तीस हज़ार जोड़ दो, माइनस साठ हज़ार जोड़ दो, माइनस थर्टी एट थाउजेंड जो जोड़ दो नहीं माइनस कर दो, तो आ गया आपके पास पाँच लाख चौहत्तर हज़ार। तो ये पाँच लाख चौहत्तर हज़ार आ गया, मतलब इन दोनों आइटम्स को ऐड कर दो तो ये बहत्तर हज़ार हो गया। छः लाख बहत्तर हज़ार में से छः लाख बहत्तर हज़ार में से हमें क्या माइनस कर देना है, साठ हज़ार और अठतीस हज़ार, थर्टी एट थाउजेंड माइनस कर देना, तो पाँच लाख चौहत्तर हज़ार फिगर आ जाएगी, ओके जी। और साथ में अब वो हमें क्या कह रहा है कि शो करो कि आप इसको ओपनिंग और क्लोजिंग बैलेंस शीट में कैसे दिखाओगे। तो ये लीजिए बैलेंस शीट का फॉर्मेट भी हम बना देते हैं, ये दोनों साल की बैलेंस शीट का मैं फॉर्मेट बना देता हूँ आपको, उसको अंडरस्टैंड करते हैं कि किस कौन सी आइटम कहाँ पे हमें दिखानी है। ये देखिए ठीक है, तो ये क्या आएगा, बैलेंस शीट, ये क्या आ जाएगी, बैलेंस शीट। ठीक है जी, ये आ जाएगी एक चार सोलह की, ठीक है, और ये आ जाएगी बैलेंस शीट, यहाँ पे आ जाएगा बैलेंस शीट इकतीस तीन सत्रह की। ठीक है जी, तो ये आ जाएगा रुपीज़ है, ये तो आपको पता ही है, यहाँ पे एसेट आ जाएगा। ये आपको साथ के साथ ये टाइम उतना ही मैनेज करना आना चाहिए, क्वेश्चन का ही पार्ट होता है ये सारा कुछ लिखना। ठीक है, तो इसके लिए कोई अलग से टाइम नहीं मिलेगा, तो इसलिए आपको साथ के साथ बनाने की प्रैक्टिस होनी चाहिए। तो अब देखो पिछले साल का रिसीव्ड आउटस्टैंडिंग कितना था, पिछले साल का आउटस्टैंडिंग कितना था, साठ हज़ार था ना, ये रखो, हाँ, तो ये आएगा आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन, ये साठ हज़ार लिख लेना। और पिछले साल का ही बताओ कितना था रिसीव्ड एडवांस, बत्तीस हज़ार, तो ये ओपनिंग बैलेंस शीट में आएगा रिसीव्ड इन एडवांस सब्सक्रिप्शन, ये कितने का आ जाएगा, बत्तीस हज़ार का, कितना आ जाएगा, बत्तीस हज़ार का। उसके बाद क्या है, आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन करंट ईयर का कितना है हमारे पास, चालीस हज़ार का। और received in advance subscription current year का कितना है, थर्टी एट थाउजेंड का। कोई भी बैलेंस शीट हमें मिलानी नहीं है, मैच नहीं करनी, हमें सिर्फ शो करना था। और यदि ये दो बैलेंस शीट आप देखो तो आप क्वेश्चन के आंसर में भी अलग से गिवन है हाउ टू शो इट. ठीक है जी, मैंने भी आपको करके बता दिया कैसे करनी है, बनानी है। ठीक है, तो ये रहा इनकम एंड एक्सपेंडिचर। सबसे पहले ज़रूरी है आप ये देखिए कि आपका ओपनिंग साल कौन सा आता है और क्लोजिंग साल कौन सा आता है। जब तक वो ये चीज़ क्लियर नहीं होगी तो हम आगे कैसे बढ़ पाएंगे। ठीक है जी, ओके, तो चलिए इसी के साथ ये दोनों क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। आई होप कि आपको अच्छी तरह समझ आ गए होंगे। मैं इसी के साथ ये वीडियो भी यहीं कंक्लूड कर रहा हूँ। अब अगले क्वेश्चंस के लिए और बाकी चैप्टर के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और क्वेश्चंस और वीडियोस वहाँ से देखते रहिए। ओके जी, डन।